नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को बताती कि आपके जीवन की एक एक वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक अगर ध्यान से देख लेंगे तो दोस्तों हम दाव रखते हैं कि आप अपने अंगल की सच्चाई को जानकर बिल्कुल ही ढंग रह जाएंगे। कौन कौन सी दोस्तों आपकी जो निकाल की हर एक सच बात इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आपके जो कल में समस्या क्यों आ रही है, समस्या का क्या समाधान है, कौन से लोग आपके दुश्मन हैं, क्या आपके लिए अच्छा है कि आपके लिए बड़ा है कि आपको करना चाहिए कि आपको नहीं करना चाहिए। दोस्तों एक एक करके आज की इस वीडियो में हम खोल देंगे। दोस्तों हम आप सभी से यही निवेदन करते हैं कि आज की वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप सभी को बता दें कितनी बड़ी वीडियो बहुत ही मेहनत करके हमारे टीम द्वारा निर्मित किया जाते हैं। ये दोस्तों दिन में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है और दोस्तों अगर आप इन्हें शुरू से लेकर अंत तक देख लेंगे और इन ज्ञान को अपनी झंकार में प्राप्त करके सफल हो जाएंगे तो दोस्तों हमारा भी मेहनत हमारा भी पुण्य के गाना पर जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। दोस्तों हम आपको यह बात भी बता दें, प्याज की वीडियो में जो बातें आपको पता चलने वाली है दोस्तों, इन बटन को किसी और के साथ बिल्कुल भी शेयर ना करें और साथ ही आपको बता दें कि वीडियो को बिल्कुल आप शांत होकर अकेले में देखें। जी हां दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी शिवा के सच्चे भक्ति इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे प्रदेश से जय शिवा लिख दें। भगवान महाकाल का सच्चे शिवा शंकर का आपको सीधा आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों आपके अंदर सबसे पहले गुनिया है। दोस्तों सबसे पहले गण की, आप सब जो है बहुत ही द्वीप और कठोर दिल के इंसान होते हैं, कभी भी अपने आप को किसी से कम नहीं समझते। नंबर दूसरा, आपके अंदर चल और कपाट देखने को नहीं मिल सकता। कभी बार ऐसा होता है जो व्यक्ति आपके सब चल भी करते हैं, आप उन्हें माफ भी कर देते हैं। नंबर तीसरा, कि आप लोग जीवन में बहुत ही ज्यादा असर रखते हैं, भक्ति पाप और आपको बहुत ही ज्यादा विश्वास होता है। नंबर कर आपके राशि के जितने भी जाता के उनके अंदर कभी भी भेदभाव और लालच देखें को नहीं मिलते। आपकी राशि के जातक कभी कभी भी किसी चीज की लालच नहीं करती। जो भगवान ने दिया है इसमें आप खुश रहते हैं। आपका मानना है कि भगवान जो भी हमें देना चाहता है हमें वह स्वीकार है। आप किसी के धन दौलत को देखकर, किसी की तरफ उनकी खुशियों को देखकर निंदा नहीं करती, सिर्फ अपने कर्म को करते रहते हैं और अपने कर्म पर विश्वास करते हैं और जो मिलता है उन्हें आप बहुत ही स्वेच्छा से स्वीकार करते हैं। नंबर सुखी जीवन व्यतीत करते हैं। भले ही इनके जीवन कल में बहुत ही ज्यादा भागदौड़, बहुत ही चिंताएं होती हैं, लेकिन फिर भी आपकी जॉन में हमेशा आप अपने कर्मों के अनुसार अच्छे खुशियां ढूंढ ही लेते हैं।
और दोस्तों, आपके कर्म के अनुसार आपको सफलता अवश्य मिलती है। इसको प्रताप नंबर शिक्षक गुनिया है कि आप लोग कभी भी बिना सोच समझे कोई कम नहीं उठाते। वो भी कार्य आपको करना होता है, पहले उसकी जड़ तक जाते हैं, उसके बाद ही कोई निर्णय लेते हैं। और दोस्तों, ये आपकी सबसे अच्छी आदत है और इन्हीं आदत के चलती आपको मान सम्मान भी प्राप्त होता है। नंबर सात, आपकी राशि की जो भी जातक है, आप लोग हमेशा पैटर्न के रोग और गुप्तांगों के रोग से परेशान होते हैं। आपके जीवन कल में हमेशा बेटों के लोग और गुप्तांगों के रोग आपको परेशान करते रहते हैं। नंबर आठ, आप सुनकर चौंक जाएंगे कि आपको यह चीज कैसे पता। आजादी की आपके गुप्तांगों पर कल तिल का निशान अवश्य देखने को मिलता है। दोस्तों, यकीन आए तो आजम कर देख लेना। नंबर नाइन, आपकी राशि के जातक में बहुत ही न्याय देखा जाता है। आप लोग न्याय पीले होते हैं, अपना हो या फिर पराया हो, सभी को एक समाज समझते हैं। न्याय के खिलाफ आवाज उठाने वाले आप लोग होते हैं या जो भी फैसला करते हैं सही और सत्य करते हैं, चाहे किसी को अच्छा लगे या फिर किसी को बड़ा। नंबर टेन, आपकी राशि के जो जातक होते हैं वह अशोक मिजाज क्यों होते हैं? आप लोग बहुत ही ज्यादा कॉमेडियन टाइप होते हैं। आपके राशि के जितने भी ज्यादा होते हैं मस्ती मिजाज में रहते हैं। हमेशा सभी को हंसना आपका पेशेंट बन जाता है। हमेशा मस्ती भारत जीवन आप जीना चाहते हैं, चाहे कितना भी दुख आपके अंदर क्यों ना जाए, लेकिन आपकी होठों पर हमेशा मुस्कान रहती है, यह देखा सकता है। नंबर ग्यारह, आप लोग बहुत ही ज्यादा दयालु और ईमानदार होते हैं। आपके द्वारा पर कोई कुछ मांगने क्यों ना जाए, आप उन्हें खाली हाथ नहीं भेजते। मदद के तौर पर आप कुछ ना कुछ अवश्य उन्हें सहायता करते हैं। नंबर बारह, आपकी राशि के जो जातक होते ही दुखों का सामना इसलिए करते हैं क्योंकि दोस्तों हमेशा ऐसा देखा गया है कि आप दूसरे के चक्कर में फंस जाते हैं और बाद में आपको पछताना पड़ता है। कभी बार दूसरों के चलते तो आप बदनाम भी हो जाते हैं, दंड भी भारते हैं, या दोस्तों उनके चलते आप उनकी सजाओं को खुद भगत लेते हैं। या दोस्तों नंबर तरह आपका यह गण है कि आपकी राशि के जितने भी जातक हैं हमेशा साफ और कुशलतापूर्वक राजनीति करते हैं। किसी के कपाट लेकर किसी के दिल को ठेस पहुंचकर आपको कोई भी राजनीति नहीं करते, बिल्कुल साफ दिल से साफ साफ मुंह पर बोल देते हैं। नंबर चौदह गुनिया है कि आपको हमेशा बुराइयां मिलती है, चाहे आप किसी के साथ कितना भी अच्छा क्यों ना कर ले, लास्ट में और में आपके साथ गलत होता ही है और आप इन्हें बर्दाश्त भी करना नहीं चाहते। नंबर पैंतरा, आप लोग हमेशा ऐसे इंसान से दूर रहना पसंद करते हैं जो गलत व्यवहार की व्यक्ति होते हैं, जिनके अंदर गलत गण होते हैं, जो हमेशा बुराइयों को हुई शिक्षा समझते हैं। अगर आप जान जाए कि यह व्यक्ति चोर है तो दोस्तों आप कटाई उनके साथ रहना पसंद नहीं करते और उन्हें जल्द से जल्द अपने जीवन कल से निकाल देते हैं।
नंबर सोलह, आप लोगों के ऊपर कितना भी बड़ा संकट क्यों ना जाए, आप लोग घबराते नहीं हैं। आप लोग सिर्फ लड़ना चाहते हैं, अपने कर्तव्य पर डेट रहते हैं और जो आपको चाहिए उन्हें हासिल कर कर ही छोड़ते हैं। नंबर सत्रह, आप लोग लंबे चौड़े होते हैं, चौड़े छाती चौड़े माथे की आप होते हैं। नंबर अत्रह, आप लोगों का देखना बोलना सब लोगों से अलग राहत है, इसलिए ज्यादातर लोग आपको बहुत ही ज्यादा पसंद भी करते हैं। ये दोस्तों नंबर उनतीस, आपके आंखों में एक अलग सा दिव्या शक्ति होता है, जिसके कारण किसी के ऊपर आप नजर उठाकर देख ले तो उनके ऊपर अलग ही जादू साथ चल जाता है और वह आपके बड़े में सोने लगता है कि यह व्यक्ति कौन है। नंबर बीस, आपके राशि के जातक हमेशा प्यार के और सम्मान की भूखे होते हैं। यदि कोई आपका सम्मान करते हैं, यदि आपको कोई प्यार करते हैं तो आप खुशी से झूम लगता है। आपका दिल ऐसा करता है कि आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं। नंबर इक्कीस, अक्सर ऐसा देखा गया है कि आप दूसरों के लिए बहुत ही ज्यादा लकी शब्द होते हैं। अगर आप किसी के भी साथ यात्रा पर जाते हैं या फिर कोई कार्य से बाहर जाते हैं तो उनका कम बन जाता है। नंबर बाईस, आपकी राशि के जातक कभी भी अपने जिंदगी में दूसरों के दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं कर सकते, चाहे वह लव पार्टनर से हो, आपके घर परिवार से हो या फिर दोस्ती रिश्तेदारों में हो। आप कभी भी अपने समस्याओं में किसी और को देखना नहीं चाहते, किसी और की दखलंदाजी देखना पसंद नहीं करती। कितनी से बड़ी सी बड़ी समस्या हो, आप अपने से ही उन्हें समाप्त कर लेते हैं। नंबर उन्नीस, आपकी राशि के जातक ईमानदार और मेहनती होते हैं। आप लोग जो कहते हैं उन्हें पूरा करते हैं, भले ही थोड़ा डर लगे, लेकिन उन्हें पूरा अवश्य करते हैं। नंबर चौबीस, आप लोग बहुत ही ज्यादा त्यागी भी होते हैं। किसी के लिए अपना टाइम, अपना इमोशन देने के लिए तैयार रहते हैं, उनकी कद्र करते हैं। नंबर पच्चीस, आपकी राशि के जातक है, उनके अंदर देखा गया है कि टैलेंट कू कू कर भारत होता है, चाहे वो राजनीति हो या फिर शिक्षा का कोई भी क्षेत्र, आप हर क्षेत्र में अपना विजय का झंडा काटते हैं। जी हां दोस्तों, और बहुत ही बड़ा मुकाम भी हासिल करते हैं। नंबर छब्बीस, आप कितने भी बड़े क्यों ना हो जाए, आपके अंदर बचपन का भोलापन अवश्य देखने को मिलते हैं और इसी कारण लोग भी आपका फायदा उठाते रहते हैं। जब दोस्तों तो आप अपने जून कल में इनका बदलाव करने की चाहत रखें कि जैसा देश है पेशाब बनाना होगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि लोहे को अक्सर लोहे की काटते हैं तो आप भी अपने समाज को देखते हुए अपने नजरिया, अपने ढंग को अवश्य बदलें। नंबर 28, आपके अंदर एक ऐसा गण है जो सबसे अलग और सबसे अच्छी है कि आप कभी भी किसी के अंदर करना नहीं चाहते, अपना एक अलग ही अस्तित्व बनाना चाहते। गुलामी करना आपको बिल्कुल ही पसंद नहीं आता, चाहे आप कोई भी छोटा कार्य क्यों ना करें, आप स्वयं ही उन्हें तैयार करना चाहते हैं।
जी हां दोस्तों, नंबर उनतीस, आपकी राशि के जितने भी जातक है कभी भी अपना अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकते, घाट बर्दाश्त कर सकते हैं, नुकसान बर्दाश्त कर सकते हैं, कोई आपको पेशाब धन बेईमानी कर ले आप वो भी बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका अपमान हो जाए तो आप वह कटाई ही बर्दाश्त नहीं कर सकते। नंबर तीस, आपके राशि के जितने भी जातक के अपने परिवार वालों से बहुत ही ज्यादा प्रेम करते हैं। परिवार में कोई भी शंकर ए जाए, आप कहानी भी हो दौड़कर घर आते हैं। आपके अंदर घबराहट सी छी जाती है, क्योंकि तो आपकी राशि की जातक परिवार वालों के लिए तक बुराइयों से हमेशा डरते हैं। आप इसलिए डरते हैं कि कोई झूठी उंगली नाप के ऊपर उठा दे, कोई आपके ऊपर कलंक ऐन लगा दे, आपकी वजह से किसी का दिल ना टूटे, किसी के दिल में आपके लिए कोई शक ना पैदा हो कि कोई आपके बुराई ना करता हो। आप इनके लिए बहुत ही ज्यादा डरते भी हैं। नंबर बत्तीस, सबसे बड़ा गण आपके अंदर देखा गया है कि आप लोग जल्दी किसी के ऊपर विश्वास नहीं करते। जब तक आपका दिल कोई अगला व्यक्ति जीत नहीं लेट, आपकी हर एक बात सटीक ना बैठ जाए, तब तक आप किसी को पर विश्वास नहीं करती, और एक बार अधिक किसी को पर विश्वास हो जाए तो सात जनों तक खाता है। नंबर तैंतीस, आप लोग जोड़ तोड़ करने में बहुत ही ज्यादा माहिर होते हैं। अपना कम कैसे किसी और से निकलवाना हो, यह आपके अंदर बहुत ही बड़ा गण होता है। आपने मीठी बोली से, अपने मीठी व्यवहार से आप उनसे अपना कम अवश्य निकलवा लेते हैं। यह गण आपके लिए बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होती है। नंबर चौंतीस, आपके राशि के जितने जातक हैं, चाहे वो कुंवारे हो या फिर वह शादीशुदा हो, आपकी झंकार में प्यार की कमी नहीं रहती। इनके जीवन में थोड़े समय के बाद कोई एन कोई पार्टनर ए ही जाता है। समय समय पर शारीरिक संबंध भी बनती हैं, लेकिन शादी से पहले तो एक बार संबंध अवश्य ही बनता है। नंबर पैंतीस, आपके राशि के जितने भी संतान होते हैं ज्यादातर पुत्री होते हैं, या बहुत ही ज्यादा अनुभव करने के बाद देखने को मिला है। यह दोस्तों हमने पैंतीस गुना के बड़े में बात किया थे, लेकिन एक और गण आपसे भी कुछ बता दें कि आपकी राशि के जातक होते हैं। वर्तमान समय में जितना भी धन है आप उनसे संतुष्ट नहीं रहते हैं। आप हमेशा जितना धन आपके पास है उनसे दिखने कमाने की छह रखते हैं और आगे कमाते जाते हैं। ये आपकी जो उनकी सबसे बड़ी और सबसे अच्छी गण है, जो कि आपको बहुत ही ज्यादा उत्साहित कर लेकर जाते हैं और लोग आपका नाम लेते हैं। इतिहास में आपका नाम रखा जाता है और इसी की वजह से आप पूरी दुनिया पर सभी की दिलों में राज करते हैं। तो दोस्तों, आज का यह भविष्यवाणी आप सभी को केस लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक करती दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।